हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, Railway Group D exam 2022 continue आपके एग्जाम चल रहे हैं। आज हम एक अक्टूबर Q Second Shift के बारे में बात करेंगे। तो मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, आज आपका कोई भी एग्जाम नहीं था। ये वीडियो मैं उन दोस्तों के लिए लेके आ चुका हूँ जिनका अभी भी चौथे और पाँचवें फेज़ का एग्जाम बाकी है। स्पेशली ये वीडियो फोर्थ और फेज़ फाइव हुबली जोन वालों के लिए रहेगी। देखिए दोस्तों, ग्रुप डी एग्जाम 2022 में डेली शिफ्ट में कंटिन्यूसली साइंस, जीके और करंट अफेयर के काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, प्लस उनसे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। तो वही क्वेश्चन मैं इस वीडियो में कवर कराऊंगा। तो जिनका भी अभी एग्जाम बाकी है सभी साथी वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और आने वाले शिफ्ट के दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का उपयोग किसमें नहीं होता है? तो देखिए दोस्तों, बेकिंग सोडा का जो उपयोग है वो कीटनाशक के रूप में नहीं होता है। Right answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। बेकिंग पाउडर बनाने में जो baking soda, sodium hydrogen carbonate एवं टार्ट्रिक अम्ल जैसा एक मंद खाद्य अम्ल का क्या है, मिश्रण है। अगला क्वेश्चन है, NaCl को H2O और अमोनिया की उपस्थिति में CO2 से अभिक्रिया पर क्या बनेगा? तो ये बनेगा sodium bicarbonate. NaCl plus H2O plus NH3 plus CO2 की जब रिएक्शन कराई जाती है तो NH4Cl और NaHCO3 का निर्माण होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है, 12 वोल्ट की बैटरी से 6 ओम और 4 ओम के प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो धारा का मान क्या होगा? तो श्रेणी क्रम में टोटल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, 6 और 4 10 ओम। ठीक है दोस्तों, धारा आई बराबर क्या होता है, V अपॉन में आर होता है। V का मान कितना है 12, आर का मान कितना है 10, तो धारा आई बराबर कितनी हो जाएगी, 1.2 एम्पियर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये इस क्वेश्चन का आपका क्या था, बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्सर्जन अंग में ऊपर से नीचे के क्रम में सजाएं। तो सबसे ऊपर हो जाएगा किडनी, फिर मूत्रवाहिनी, फिर मूत्राशय और फिर सबसे नीचे क्या हो जाएगा, मूत्र मार्ग हो जाएगा। ये इसका क्या रहेगा, ये इसका बिल्कुल सही क्रम रहेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रेरित ईएमएफ और प्रेरित धारा ये दोनों कुंडली के प्रतिरोध से किस प्रकार संबंधित है? तो प्रेरित ईएमएफ कुंडली के प्रतिरोध से मुक्त होता है, जबकि प्रेरित धारा कुंडली के प्रतिरोध पर क्या है, निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय रेखाओं की दुश-, दिशा क्या होती है? तो ये दक्षिण से उत्तर की ओर होती है चुंबक के भीतर।
अगला क्वेश्चन है, पौधे अपना एक्स्ट्रा पानी किस रूप में उत्सर्जन करते हैं? तो ये करते हैं आपके वाष्प उत्सर्जन। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, इन Z N O plus C उत्पाद बनेगा Z N plus C O, which substance is oxidise and reduced, यानी कि इसमें किसका ऑक्सीकरण हो रहा है और किसका अपचयन हो रहा है। तो कार्बन का ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है, और जिंक का क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है, साधारण उदासीनीकरण अभिक्रिया में क्या उत्पाद प्राप्त होता है? तो जो उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है, उसमें लवण और जल का निर्माण होता है, acid plus base, salt plus water इसमें बनता है। अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ के वर्गीकरण के समय कौन सा समूह मौजूद नहीं था और उसका खोज बाद में हुआ? तो ये मौजूद नहीं था अक्रिय गैसें, noble gases. Right answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का श्रृंखला चारों तरफ से घिरा हुआ रहता है? तो ये रहता है चक्रीय carbon, ring carbon series. Right answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, पेंटानल में कौन सा क्रियात्मक समूह है? तो इसमें एल्डिहाइड क्रियात्मक समूह है, फॉर्मूला है सी फाइव एच टेन ओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 500 वाट का रेफ्रिजरेटर प्रतिदिन 12 घंटे चालू रहता है, पाँच रुपए प्रति यूनिट के अनुसार 30 दिन में कितना बिजली बिल आएगा? तो फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है, वाट गुणा दिन गुणा घंटा बटा में हजार। तो 500 वाट है, 12 घंटे चलता है, 30 दिनों को आप, 30 दिनों के लिए आपको ज्ञात करना है, हजार से भाग दे देना है। जब आप इस इक्वेशन को हल करोगे तो टोटल आपके पास के डब्ल्यू एच आ जाएगी। जो टोटल आपके पास के डब्ल्यू एच आ जाएगी उसको आपसे 5 से गुना कर देना है, तो टोटल आपका बिजली का जो विद्युत खर्च है वो आपके सामने आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पादप में कोशिका भित्ति क्यों होती है? तो रक्षा की पहली पंक्ति के रूप में ये क्या कार्य करती है? यह पौधों की वृद्धि का समर्थन करने के लिए एक संरचनात्मक ढांचा प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कथन धातु संबंधित सही नहीं है? तो धातु आवर्त सारणी के लेफ्ट में व्यवस्थित है, सही है। धातुएँ विद्युत धनी होती हैं, सही है। इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाती है, तो ये तीनों ही कथन क्या धातुओं के बारे में सही है। अगला क्वेश्चन है, अजैव निम्नीकरणीय होते हैं। तो वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रमों द्वारा अपघटित नहीं हो पाते उन्हें अजैव निम्नीकरणीय कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या किस महाद्वीप में है? तो अफ्रीका में है 17.20 प्रतिशत, ठीक है। एशिया में सर्वाधिक है 59.54, फिर यूरोप, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिण अमेरिका और फिर ऑस्ट्रेलिया में। अगला क्वेश्चन है, कंदरिया महादेव मंदिर किस वंश के शासकों द्वारा निर्मित है? तो ये चंदेल वंश के शासकों द्वारा निर्मित है, जो खजुराहो मध्य प्रदेश में है। कंदरिया महादेव मंदिर विद्याधारा के शासनकाल के दौरान बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, किसी भी देश के निर्यात और आयात में अंतर को क्या कहते हैं? तो इसे व्यापार संतुलन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेज और अधिक समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है? तो ये ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है। इसका उद्देश्य तेज और अधिक समावेशी विकास था। और बारहवीं पंचवर्षीय योजना तो 2012 से 17 तक थी। इसका जो लक्ष्य था वो था तेज, अधिक समावेशी और सतत विकास। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यूनियन बजट का उल्लेख वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 112 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में छियानवे तानसेन संगीत समारोह के तहत प्रतिष्ठित तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया प्रसिद्ध संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को। अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहाँ पर है? तो ये नवी मुंबई में, जिसे नहवा सेवा पोर्ट भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होगा किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 214 में। 215 में उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायालय होगा, ये है। 216 में उच्च न्यायालयों के गठन से संबंधित है। 217 उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति और उसके पद की शर्तों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण किस अनुच्छेद में है? आर्टिकल 49 में। 48 कृषि और पशुपालन संगठन से संबंधित है। 48 क पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा से संबंधित है। आर्टिकल 50 कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण से संबंधित है। इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का लिंगानुपात एक हजार चौरासी है? केरल का है। एक हजार चौरासी state with highest female sex ratio कौन सा है? केरल है। और भारत का लिंगानुपात कितना है? तो ये नौ सौ तिरालीस है। अगला क्वेश्चन, कौन सी नदी अरावली से निकलती है और कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है? तो ये है लूनी नदी। लूनी नदी का उद्गम अजमेर के करीब अरावली की नाग पहाड़ियों से होता है।
अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 315 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद जो 315 है वो संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के साथ साथ प्रत्येक राज्य में राज्य आधारित सरकारी, अर्ध सरकारी, न्यायिक एवं अन्य अधीनस्थ सेवाओं के आयोजन के लिए राज्य लोक सेवा आयोग की स्थापना के प्रावधान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि कुषाणकालीन माट मंदिर में पाई जाने वाली शाही मूर्तियां किस राज्य में है? तो ये भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है और ये मथुरा के पास में स्थित है। ठीक है दोस्तों, बात हो रही है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ। और उत्तर प्रदेश 2011 जनगणना के अनुसार सर्वाधिक क्या है आबादी वाला राज्य, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लिए। वीडियो को यहाँ तक देखा धन्यवाद। पसंद आई है लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।